नमस्ते, मैं हूं indu ahuja. आज मैं आपको बहुत ही अच्छी दो रेमेडीज बताने वाली हूँ पुष्य नक्षत्र के बारे में। हर महीने जैसे कि आप जानते हैं पुष्य नक्षत्र आता है और साल के पहले ही शुरुआती में मैंने सारी आपको डेट्स दे दी थी और मेन आपको मैंने उपाय भी बताया था। आप उस उपाय को साथ में भी कर सकते हैं। पुष्य नक्षत्र है 20 मार्च 2024 को। एक्चुअली ये स्टार्ट हो रहा है 19 मार्च 2024 रात के सवा आठ बजे और दूसरे दिन यानी कि 20 तारीख को ये समाप्त होगा रात के साढ़े दस बजे। तो पुष्य नक्षत्र जो आ रहा है वो मनाया जाएगा या माना जाएगा या जो भी आपको उपाय करने हैं वो करने हैं 20 मार्च 2024 को। ऐसे में करने हैं आपको दो बहुत ही ज्यादा खास उपाय। सबसे पहला जो उपाय है वो उनके लिए है जो चाहते हैं कि उनकी कोई भी मनोकामना पूरी हो जाए। बहुत वक्त से आपने सब कुछ ट्राई कर लिया लेकिन आपकी इच्छा पूरी नहीं हो रही, चाहे वो आपकी हो सकती है या किसी और की हो सकती है, चाहे वो कोई भी कारण हो, किसी भी कारण से कोई भी इच्छा है तो आप उसके लिए कर सकते हैं। सेकंड जो मैं आपको remedy बताने वाली हूँ वो मैं बताने वाली हूँ पैसे की बरकत के लिए और घर में कभी भी आपको खाने की कमी ना आए। आप मेहनत करते हैं तो उसका फल भी आपको मिले, अनएक्सपेक्टेड आपके घर में खर्च ना हो, तो उससे रिलेटेड बहुत ही स्ट्रांग उपाय है। तो चलिए सबसे पहले मैं आपको बता देती हूँ सबसे पहला उपाय जो कि है मनोकामना के लिए। तो आपको ऐसे में करना क्या है, एक पेपर ले लेना है, जो कोरा कागज होता है ना, व्हाइट प्लेन पेपर आप ले लीजिए। आप कोई भी कलर की पेन से आप उस पे अपनी इच्छा लिखेंगे। आप अपने साथ साथ किसी और की भी इच्छा लिख सकते हैं, कोई भी अपने फैमिली मेंबर के लिए भी आप ये कर सकते हैं। टोटल मैक्सिमम आप इसमें सभी मिला के तीन इच्छाएं लिख सकते हैं। आप वो प्रेजेंट टेंस में भी लिख सकते हैं या आप किसी भी तरह से जैसे आप प्रार्थना करते हैं ना ईश्वर को, उस तरीके से भी आप लिख सकते हैं कि ये मेरी इच्छा पूरी हो जाए या ये मेरी इच्छा पूरी हो रही है। जैसे उस वक्त आपके मन से आवाज आए वैसे आप फ्लो में लिखते चले जाएं। ये तीन इच्छाएं लिखने के बाद इस पेपर को आपको अच्छे से फोल्ड कर देना है और फोल्ड करने के बाद आपके घर में जो भी पौधा होगा उस पौधे के अंदर आपको इसको मिट्टी में दबा देना है। घर के अंदर नहीं कर सकते तो घर के बाहर जाके कोई भी पेड़ के नीचे कर सकते हैं। पीपल का पेड़ होगा तो बहुत अच्छा, नहीं तो कोई भी पेड़ के नीचे आप इसको मिट्टी में दबा दीजिए या घर में पौधे में दबा दीजिए। दबाने के बाद आपको क्या करना है, थोड़ा सा आपको पानी लेना है और किस तरीके से हम जब कोई पौधे का जब बीज हम मिट्टी में डालते हैं तो पानी देते हैं ना, बस उसी प्रकार से आपको अपनी इच्छा डालने के बाद वहां पे पानी डाल देना है और ये एक ही बार करना है। बाद में आपको रोज जाके वहां पे पानी चढ़ाने की जरूरत नहीं, अगर घर के बाहर भी कर रहे हैं तो आप।
बस ये डाल के आप भूल जाइए, इसको पूरी तरह से यूनिवर्स पे छोड़ दीजिए और ये पूरा विश्वास रखिएगा कि ये जो आपने इच्छा इसमें डाली है वो जरूर से आपकी पूरी होगी। अब जो नेक्स्ट जो आपको मैं उपाय बताने वाली हूँ वो आपको बताने जा रही हूँ पैसे की बरकत के लिए। अच्छी आपको अपॉर्चुनिटीज आए, अच्छी इनकम आए, साथ ही साथ घर में हमेशा आपकी बरकत बनी रहे। इसी के साथ साथ अगर आपके घर में आपको लगता है कि बेवजह के बिना वजह ही फिजूल खर्च होते हैं, अनवांटेड एक्सपेंसेस बहुत ज्यादा होते हैं, तो उसमें भी आप कमी देख पाएंगे। ये जो मैं उपाय बता रही हूँ आप इसको हर महीने दूसरे उपाय के साथ भी रिपीट कर सकते हैं। तो आपको क्या करना है, एक मुट्ठी आपको चावल ले लेना है। ये चावल कोई भी हो सकता है, चाहे वो आपका टूटा हुआ हो या साबुत हो, जो भी खाने में आप चावल इस्तेमाल करते हैं ना, बस वो आप एक मुट्ठी ले लीजिए और उसको कोई भी एक बाउल या कटोरे में आप रख दीजिए। रखने के बाद आपको उसमें कोई भी एक सिक्का डाल देना है। अब ये कोई भी हो सकता है, एक रुपए का, दो रुपए का, पांच रुपए का, जो भी सिक्का आपके पास हो, एक सिक्का आप उसके अंदर डाल दीजिए चावल के अंदर। और उसी के साथ साथ आप डालेंगे एक करेंसी का नोट, वो दस रुपए का, पचास रुपए का, सौ रुपए का, ठीक है, पांच सौ का, जो मर्जी है, एक नोट आप उसमें डाल देंगे। डालने के बाद उसी के साथ साथ आपको डालना है एक पुदीने का पत्ता या तो एक तुलसी का ताजा पत्ता। ताजा नहीं है तो दोनों में से जो पाउडर या ड्राई आपके पास लीव्स अवेलेबल होंगे फ्रिज में भी, तो वो भी आप लेके थोड़ा सा उसमें मिक्स कर सकते हैं। अब इसको कहीं पे भी आप रख दीजिए साफ स्थान पे या अपने घर के पूजा स्थान पे। रखने के बाद आपको एक बहुत ही ज्यादा स्ट्रॉन्ग मंत्र का जाप करना है, इसको मन में करना है और केवल आपका ध्यान मंत्र पे ही होना चाहिए, काउंटिंग पे बिल्कुल ध्यान नहीं देना है। जितना आप ज्यादा दिल से करेंगे उतना जल्दी आपका कार्य पूर्ण होगा। उस वक्त आपको कोई भी इच्छा के बारे में नहीं सोचना, केवल आपको मंत्र पे ध्यान देना है और वो मंत्र है श्रीम। मैं रिपीट करती हूँ, श्रीम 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 श्रीम, इस तरीके से बस मन में बोलते चले जाए। जब आपको लगे कि अब आपका मन भर गया, आपने अच्छी तरीके से मंत्र जाप कर लिया है, आप इस बाउल को एज इट इज ओपन रहने देंगे, एटलीस्ट एक से डेढ़ घंटा या शाम तक भी रहने देंगे, चलेगा। पूरे दिन में रात को कभी भी आप पुष्य नक्षत्र पे इसको कर सकते हैं, कम से कम एक डेढ़ घंटा छोड़ दीजिएगा, आप अपना कार्य कर सकते हैं। उसके बाद आपको क्या करना है, जो आपने उसमें पत्ते डाले थे वो पत्तों को आप क्या कर सकते हैं, या तो खा सकते हैं या उसको सब्जी में किसी में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। जो सिक्का और जो नोट आपने डाला है उसको आप अपने वॉलेट में डाल देंगे।
और आपको उस पर ध्यान नहीं देना है, वो मिक्स हो जाए, आपको किसी भी तरह से उसको खर्च कर देना है, कोई पर्टिकुलर जगह पे नहीं देना। जैसे आप फ्लो के साथ खर्च करते हैं वैसे ही वो करेंसी का नोट और जो कॉइन है वो आपका खर्च हो जाएगा कभी ना कभी, जरूरी नहीं कि उसी दिन करना है। अब जो चावल है उसको क्या करना है, उसको आधे हिस्से में कर देना। आपने एक मुट्ठी लिया था तो उसको आधा कर लीजिए। आधे जो चावल है आपके स्टोरेज के डब्बे में आप उसको वापस से डाल दीजिए जहां से आपने उस चावल को निकाले थे। अब बचे आपके पास आधे चावल, उस आधे चावल में से आपको क्या करना है, थोड़ा सा आपको कुछ दाने ले लेने हैं, चार पांच दाने, और उसको अपनी तिजोरी में रख दीजिए या अपने वॉलेट में ही डाल के आप छोड़ दीजिए। बस दो तीन दाने आपको छोड़ देने हैं उसके अंदर, ठीक है। और बाकी के जो चावल है आप पक्षियों को खाने के लिए दे दीजिए। ये आप डायरेक्टली भी दे सकते हैं। आपको लगता है कि आपके यहाँ पक्षी डायरेक्टली नहीं खाएंगे तो थोड़ी देर भिगो दीजिए और बाद में भीगे हुए आप उसको चावल दे सकते हैं। जरूरी नहीं कि सेम डे पे देना है, आप नेक्स्ट दिन भी ऐसा कर सकते हैं। बस इतना ही आप कीजिएगा। ये जो आज मैंने आपको remedy बताई ना, एक बार एक करके जरूर देखिएगा, बहुत ही ज्यादा स्ट्रॉन्ग remedy है। बस आप इसको विश्वास के साथ करें। इस वीडियो को शेयर करें ताकि बाकी लोगों को भी इसकी जानकारी मिल पाए। हम मिलेंगे अगले एपिसोड में। नमस्कार।